हेलो फ्रेंड, राधे राधे। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे भरवा मिर्चा। देखिए हमने जो लाल वाली मिर्च होती है, उसके अंदर मसाला भरा जाता है, वही हमने मिर्च को आज भरा है। बहुत ही टेस्टी लगता है। इसको आप चार पाँच साल के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। बीच बीच में इसे धूप दिखाते रहें और मिर्चा ले, पहले ख़रीद ले। ख़रीदने के बाद उसे धूप में आप सुखा लेंगे। और ये देखिए हमारे भरा मिर्चा बहुत ही अच्छे तरीके से तैयार हो गया, बहुत ही टेस्टी। आप एक बार हमारे तरीके से बना के देखिए। पहले मार्केट से भरवा मिर्चा ख़रीद के लाएँ और उसे धूप में रख लें। धूप में रखने के बाद जितने ख़राब मिर्चा हैं, आप उसे छाट के किनारे कर लें। उसको दो दिन का धूप दिखाइए और जब दो दिन का धूप दिख जाए, फिर उसे आप नीचे ले आइए। और इसके लिए हमने मसाला तैयार किया है। ये हमने सरसों ले लिया है, पीली वाली सरसों है, इसको हमने धो लिया है। सारे मसाले को हमने धो लिया है। और ये है धनिया, इसको भी हमने धो के सुखा लिया है। और ये रहा है सौंफ, सौंफ को भी हमने धो के सुखा लिया है। इसको आधा पीसेंगे, आधा सौंफ को हम खड़ा ही रखेंगे, साबुत रखेंगे। ये रहा जीरा, इसे भी हमने धूप दिखा दिया है धो के। सारे मसाले को धो ज़रूर लीजिएगा। ये रहा अजवाइन, इसे भी हमने धो लिया है। और ये रहा मेथी, मेथी को भी हमने धो के सुखा लिया है। और ये रहा मंगरेल, इसे और कुछ भी कहते हैं, आप कमेंट में बताइएगा। अब हमने सारे मसाले को भून लेना है। पहले हम धनिया को भूनेंगे, मीडियम फ्लेम पे धनिया को भूनना है। जब धनिया हमारी अच्छे तरीके से भून जाए, इसको हमें एक से दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे भूनना है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें। नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब हमने धनिया को भून लिया है। अब धनिया को हम एक थाली में निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। अब हम इसमें सरसों डालेंगे। ये पीली वाली सरसों है। मसाले में सबसे ज़्यादा सरसों ही रहता है, फिर उससे कम धनिया, फिर सारे एक एक पाव करके सब रहते हैं। पाँच किलो मिर्चा भरना हो तो दो किलो, डेढ़ किलो सरसों ले लीजिएगा। और हमने देखिए सरसों को भी भून लिया है और उसे भी एक थाली में हमने निकाल दिया है। अब हम इसमें मेथी डालेंगे। मेथी को भी हम भून लेंगे। सारे मीडियम फ्लेम पे ही भूनना है, हाई पे बिल्कुल नहीं भूनना है। और ये देखिए मेथी भी हमारे अच्छे तरीके से भुन गया है और इसे भी हम निकाल लेंगे।
हमने इसे निकाल लिया है और हमने अब इसमें मंगरेल डालेंगे। इसे भी हमें हल्का सा बस रोस्ट करना है, ज़्यादा नहीं करना है, बहुत ही हल्का सा। और इसे भी हम निकाल देंगे। उसके बाद इसमें हमने अजवाइन डाल दिया है और इसे भी हमने भून लिया है। इसको भी थोड़ा सा ही भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना है। इसे भी हमने निकाल लिया। और ये रहा जीरा, इसे भी हमें भून लेना है। इसे भी हमने एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे ही भूनना है। और जीरा भी हमारे अच्छे तरीके से भुन गया है। और ये रहा सौंफ, सौंफ को भी हम भून लेंगे। सौंफ को जब पीसेंगे तो आधा सौंफ को किनारे कर देना है और आधे सौंफ को पीस लेना है, क्योंकि आधे सौंफ को हमें खड़ा रखना है साबुत। उसी तरह मसाले मिला देना है। अब मसाला हमने सारा पीस लिया है। ये रहा हमारा धनिया पाउडर, सारे मसाले को पीस लिया। ये जीरा है, पीसते हुए नहीं दिखाया, लेकिन सब मसाले हम जितने मसाले हमने भुने थे वो सारे मसाले को भून लिया है। ये रहा जीरा, मेथी, एक एक करके हम सारे मसाले को डालेंगे। अजवाइन, जितने मसाला हमने भुने थे सारे मसाले को हम डाल लेंगे। और इसमें हम डालेंगे धनिया पाउडर, इसे भी हमने पीस लिया था। एक एक करके सारे मसाले को हम इसमें डाल देंगे। और इसमें हमने देखिए सरसों डाल दिया है, सरसों को भी पीस लिया है। सारे मसाले को ठंडे करके पीस ले। और ये मंगरेल, हमने मंगरेल को नहीं पीसना है। और ये हल्दी डाल दी है, मंगरेल को साबुत ही डालना है। अजवाइन डाल दिया है, अजवाइन को भी नहीं पीसा है। और सौंफ आधा जो बचा के रखा था उसे भी हमने ऐसे डाल दिया है। और खटाई हमने पाँच किलो मिर्चा में दो पैकेट, दो दो सौ ग्राम का पैकेट लगा हुआ है, खटाई का डाल दिया है। अमचूर पाउडर है ये सर। और ये हमने टाटा नमक डाल दिया है। इसका एक किलो में हमने आधा किलो नमक इसके अंदर डाल देना है, क्योंकि नमक की मात्रा ज़्यादा रहनी चाहिए। जो बराबर खट्टा वट्टा सब मिला के टेस्ट करके बनाएंगे। और हमने आधे पैकेट आधे पैकेट इसमें हमने नमक डाल दिया है। अब इसे हम मिक्स कर लेंगे। जितना मसाला हमने बनाया था सारे को पहले अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। ये देखिए हमने मसाले को मिक्स कर लिया है।
हमारे अच्छे तरीके से मसाले मिक्स हो गए हैं। अब इसमें हम डालेंगे तेल। ये सरसों का तेल है। इसको हमने बिना गर्म किए ही तेल को डालना है, कच्चा ही तेल डालना है। और तेल को डालने के बाद इसे हाथों से हम अच्छे तरीके से इसी से मिक्स कर लेंगे ताकि तेल है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। अब हमने तेल को इसमें मिक्स कर लिया है। हाथों से भी मिक्स कर लें। देखिए ये थोड़ा सा गीला सा हो जाएगा मसाला, तेल तेल जैसा। मसाले हमारे मिक्स हो गए हैं। अब हमने जो मिर्ची को सुखा लिया था, दो दिन सुखाया था, अब उसे हम मिर्चा का मसाला भरेंगे। ये हमारे मिर्चा है। अब इसके हमें दो दिन हो गए सूखे हुए और ये देखिए सूखने के बाद मिर्च अपने बीज आसानी से छोड़ देते हैं। और इसके पहले हम ये जो ऊपर वाला हिस्सा है इस तरह से निकालेंगे। और देखिए इस तरह से निकालने से अच्छे तरीके से बीज इसके निकल जाते हैं। और इसके जो ये ऐसे लहसुन टाइप के हैं, इसे भी हमें निकाल देना रहता है। आ, सारे बीज को हमें मसाले में डालना रहता है क्योंकि मसाले को तीखा करना रहता है तो इसी से करते हैं। इसके बीज को इसी में ही मसाले में डाल देंगे। सारे मसाले को हमने इस बीज में डाल दिया है। और एक तरीका होता है, इस तरह से चाकू लीजिए, ऊपर का हिस्सा काट दीजिए। उस पहले वाले में थोड़ा सा टाइम लगता है लेकिन मसाला अच्छे से भर जाता है। और चाकू की सहायता से सारे बीज को निकाल लीजिए और इस मसाले में मिक्स कर लीजिए। अब हम मिर्च को भरेंगे। एक हमने ऐसी लकड़ी ले ली है, आप दातुन ले सकते हैं, कोई भी लकड़ी हो, थोड़ी सी हल्की सी मोटी हो। और मसाले को इस तरह से हाथ में मिर्च को लेंगे और, और मसाले को इसके ऊपर, मिर्च के ऊपर रख लेंगे। और इस तरह से लकड़ी से हमें इसके अंदर मसाले को भरना है और मसाले को पूरे नीचे तक लाना है। इस लकड़ी की सहायता से ही मिर्च को भरते हैं और खूब इसे दबा दबा के भरना है, जितना मसाला इसमें आ सके। और इस तरह से उंगली से भी इसे दबा दबा के आप मस, मसाला मिर्च में डाल दीजिए। और देखिए ये मिर्च को अच्छे से पोंछ के और एक प्लेट में रख दीजिए।
इस तरह से ये दूसरा वाला मिर्चा है, इसे भी इसी तरह से भरना है। वो तो जो काटा था वो इस तरह से था और जो हाथ से निकाले थे बीज वो इस तरह से। थोड़ी सी इसमें मुश्किल होता है। और देखिए हमने सारे मिर्च को भर लिया है। भरने के बाद इसमें हम दो दिन, तीन दिन या चार दिन इसको ढक के इसी तरह से रख देंगे। धूप में नहीं दिखाना है। भरने के बाद मिर्चा को चार दिन घर में रख के ढक के रख देना है ताकि जो मिर्चा है वो अच्छे तरीके से गल जाए। और जब उसके बाद चार दिन बीत जाए तब उसे आप धूप में दो दिन दिखाएंगे। दो दिन धूप में दिखाने के बाद हम सरसों का तेल लेंगे और कढ़ाई में गरम करेंगे। कढ़ाई में हमने सरसों का तेल एक कढ़ाई भर के हमने डाल दिया है। और जब सरसों का तेल अच्छे तरीके से पकने खौलने लगे तब उसके बाद ही इसे हम उतारेंगे और इसमें हम हींग डाल देंगे। हींग ज़रूर तेल में डालिएगा। और ये हमने हींग डाल दिया है और तेल हमारा खौलने लगा है। अब मैंने हींग डाला है, देखिए कैसे बबूले से हो गए। और देखिए हाथ इस तरह से करने से बहुत तेज़ से आँच आ रहा है। अब हमने तेल को गैस बंद कर दिया है। जब तेल हमारा ठंडा हो जाए तब उसके बाद हम मिर्च को छत पे से उतार के लाने के बाद मिर्च को हम एक एक मिर्च को अच्छे तरीके से पोंछ लेंगे एक कपड़े से, ताकि कोई इसमें मिट्टी की चीज़ ना रहे। और मिर्च को आप दो तरीके से डाल सकते हैं। इस तरह से मिर्च को एक एक करके तेल में डुबो के और इसे डिब्बे में डाल सकते हैं। इस तरह से डिब्बे में डाल दिया है, या फिर इकट्ठे आप तेल में डाल दीजिए, उसे बस आधे मिनट के लिए रेस्ट दीजिए तो ताकि वो मसाला है वो तेल को अच्छे थोड़ा सा ऑब्जर्व कर ले। और हमने मिर्च को तेल में डाल दिया है। अब इसे हम हाथों से ही या चम्मच से, आप किसी की सहायता से भी इसे इस तरह से तेल अच्छे से पी लिया है। अब तेल को निचोड़ के अब इसे हम डिब्बे में डाल देंगे इस तरह से सारे मिर्च को। बहुत ही टेस्टी बना है मिर्च, एक बार ज़रूर हमारे तरीके से बना के देखें। ये देसी स्टाइल में बना है। इसके इस तरह से भरने से इसके मसाले निकलते नहीं हैं। और जो हमारे तेल बच जाए, ये देखिए तेल बच गया है। अब इसे हम तेल को इसी मिर्च में डाल देंगे। सारे तेल को इसी मिर्च वाले डिब्बे में हमको डाल देना है। और जो एक्स्ट्रा मसाला था नीचे जो पड़ा हुआ था वो भी इसके अंदर हम सब इसके अंदर ही डाल देंगे। इसको आप चार पाँच साल तक चला सकते हैं। इसे बीच बीच में आप धूप ज़रूर दिखाएँ। और ये हमारा मिर्चा रेडी हो गया है। अब मिर्चे में हम एक कपड़ा बाँध देंगे, ऊपर से एक सूती कपड़ा बाँध देंगे, या फिर आप इसे खोल के भी सुखा सकते हैं। और इसको आप चार पाँच दिन के लिए धूप ज़रूर दिखाएँ। जब मिर्च में तेल पड़ जाए तो धूप ज़रूर दिखाइएगा। फिर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।